नमस्कार दोस्तों आज के बेडियों में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मकर रासी वालों का 12 सेप्टिम्बर 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीवन में क्या क्या पड़िवर्तन क्या क्या बदलाब होगा लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 12 सेप्टिम्बर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है दसमी, नक्षत्र है आरदरा, पक्ष है क्रिस्न पक्ष, दिन है सनी बारे आज के दिन सुर्य उदे का समय है 6 बज के 4 मिनट में, सुर्य अस्त का समय है 6 बज के 29 मिनट में रितू है सरद, आज का दिन काल है 12 घंटे 24 मिनट 30 सेकेंड का महिना है अस्विन आज के दिन सुब शमय सुरू होता है 11 बज के 50 मिनट एम से 12 बज के 55 मिनट पी एम तक असुब काल सुरू होता है 6 बज के 4 मिनट एम से 7 बज के 43 मिनट एम तक राहु काल सुरू होता है 9 बज के 10 मिनट एम से 10 बज के 43 मिनट एम तक दिसा सूल है पूरब दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग दोस्तों इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा टोट का भग्यसाली रंग और भग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें लेकिन सबसे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और इस वेडियो के नीचे जै बजरंग बली कमेंट कर दें सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके धन संपती के बारे में दोस्तों पैसों के द्रिष्टी कौन से आपका शमय सामान से बहुत ज्यादा नीचे है आज के दिन अपने खर्चे पर आपको कंट्रोल करना होगा अन्यथा आने वाले शमय के दोरान धन संपती के मामलों में आपको पड़ेसानी का शामना करना पड़ेगा दोस्तों अगर आपके घर पड़िबार की बात करें तो घर पड़िबार के द्रिष्टी कौन से भी आपका शमय सामान नी रहेगा न ज्यादा बिहतर न ज्यादा खराब दोस्तों आज के दिन अपने घर पड़िबार में अगर आप कोई पड़िवर्तन कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पड़िवर्तन करने से पहले अपने घर बालों से आपको वारता लाप करना होगा और घर बालों से वारता लाप करने के बाद ही आप कोई पड़िवर्तन करें लेकिन दोस्तों अगर आपके प्रेम शंबंध की बात करें तो प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय सामाने से बहुत ही जयादा नीचे है आज के दिन अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका की गैर जरूरी बेजा फालतु मांगों के सामने आप घुटने बचने का प्रियास करें अन्य था आने वाले शमय के दौरान आपके प्रेम शंबंध में आपको पड़ेसानी का सामना करना पड़ेगा दोस्तों अगर आपके कामकाज बेपार बेबसाई की बात करें तो कामकाज के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जयादा बिहत और सांदार है आज के दिन आपके कामकाज में आपके काड़य च्छत्र में आगे बठने का मौंका आपको अवश्य मिलेगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन आपके लिए भघ्यसाली रंग, भघ्यसाली अंक और उपाई क्या है दोस्तों आज के दिन आप काले और सफेद तिल को आटे में मिला कर उसकी गोलियां आप मचलियों में डाल दें अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगा दोस्तों आज के दिन आपके लिए भग्यसाली रंग है भुरा और सलेटी आज के दिन आपके लिए भग्यसाली अंक है नो यानी की नाइन तो दोस्तों यही था आज के दिन का रासी फल तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और इस झाल झाल झाल